हेलो बच्चो कैसे हैं आप बच्चो आज हम पढ़ेंगे क्लास थर्ड हिंदी रिम जिम के अंतरगर चेप्टर नमबर 11 मीरा वहन और बाग तो बच्चो आप ध्यान दें सबसे पहले आईए पढ़ लेते हैं पार्ट इसके बाद हम आपको बताएंगे इस पार्ट से संबंदित प्रस्णों के उत्तर भी तो आप भी हमारे साथ साथ पढ़ें मीरा वहन और बाग तो बच्चो आप देख रहें नहीं यहाँ पर यह आपका चेप्टर नमबर 11 मीरा वहन और बाग मीरा वहन का जैन्म इंग्लेंड में हुआ था गांधी जी के विचारों का उन पर इतना असर हुआ कि वे अपना घहर और अपने माता पिता को छोड़ कर भारत आ गई और गांधी जी के साथ काम करने लगी आप देख रहे ने बचों यहाँ पर आजादी के पांस साल बात उन्होंने उत्तर प्रदेश के एक पहाड़ी गाओं गेमली में गोपाल आसरम की अस्तापना की इस आसरम में मीरा भेन का बहुत सारा समय पालतू पसूं की देखवाल में बीता था लेकिन गेमली गाओं के आसपास के जंगलों में बाग जैसे खतरनाक जानवर भी रहते थे इसके बाद यह बच्चो आप ध्यान दें गेमली गाओं जहांकी मीरा भेन रहती थी पाड़ी गाओं में अक्सर बाग का डर बना रहता है जंगल कटने के कारण सिकार की तलास में बाग कभी कभी गाओं तक पहुँच जाता है गेमली गाओं में एक बार यही हुआ एक बाग ने गाओं में घुच कर एक गाओं को मार डाला सुबह होते ही यह खवर पूरे गाउं में फैल गई गाउं के लोग डरे किया बाग कहीं फिर से आकर दूसरे पालतू जानवरों को और किसी आदमी को ही अपना सिकार ना बना ले गाउं के लोग गोपाल आस्रम आये गोपाल आस्रम गए और उन लोगों ने मीरा बेहन को अपनी चिंता बताई गाउं के लोगों ने अंत में तैय किया कि बाग को कैद कर लिया जाए उसे कैद करने के लिए उन्होंने एक पिंजड़ा बनाया पिंजड़े के अंदर एक बकरी बांधी योजना यहा थी कि बकरी का मिमी आना सुनकर बाग पिंजड़े की तरफ आएगा पिंजड़े का दर्वाजा इस परकार खुला हुआ बनाय गया कि बाग के अंदर गुशते ही वह दर्वाजा जटके से बंद हो जाए साम होने तक पिंजड़े को ऐसी जगे पर रख दिया गया जहां बाग अक्सर दिखाई देता था यह जगे मीरा भेन के गोपाल आश्रम से ज़्यादा दूर नहीं थी रात भी थी सुवे की रोशनी होते ही लोग पिंजड़ा देखने निकल पड़े उन्हें दूर से देखा कि पिंजड़े का दर्वाजा बंद है वे यहां सोचकर बहुत खुश हुए कि बाग जरूर पिंजड़े में फंस गया होगा लेकिन जब वे पिंजड़े के पास पहुँचे तो क्या देखते हैं पिंजड़े में बाग नहीं था लोग चकी थे बाग के अंदर किये अंदर गए बिना पिंजड़ा कैसे बंद हो गया लोग मीरा बहन के पास पहुचे लोग उन्हें सोचा कि गोपाल आसरम के गोपाल आसरम पास में ही था इसलिए सायद मीरा बहन को मालम हो कि रात में क्या हुआ पूचने पर मीरा बहन बोली देखो भाई मुझे नीन नहीं आ रही थी मैं सोचती रही कि आखिर बाग को धोका दे कर हम क्यों फसाएं इसलिए मैं गई और पिंजड़े का दरवाजा बंद कर आई तो बच्चों यहाँ पर देखा आपने मीरा बहन का ब्योवार कैसे था उसने क्या सोचा कि बाग को धोका न दिया जाए और इसलिए वाँ पिंजड़े का दरवाजा खुदी बंद करके आगई थी तो आईए यहाँ पर जो है इस पार से सम्मंदित कुछ प्रसन देख लेते हैं उम्मीद है कि आपको इस पार को पढ़के बड़ा आनंद आया होगा इस कहानी से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा चलिए देख लेते हैं यहाँ पर इस पार से सम्मंदित प्रसनों क उत्तर तो आप देख रहें नहीं आपर पहला प्रस्निक यह है आपका कहानी से कहानी में बाग को खतरनाक जान पर बताया गया है नीचे दी गई सूची में सबसे खतरनाक चीज तो मारी समझ में क्या है और क्यूं तो आप देख सकते हैं यहां पर बच्चो चाकू बिजली तूटा हुआ कांच आग तो इन में से आपने उत्तर लिखना है आईए हम आपको बताते हैं इस प्रस्ण का उत्तर तो बच्चो आप ध्यान दें हम इस पार्ट से सम्मंदित सारे प्रस्ण के उत्तर आपको यहां पर दिखाने वाले हैं आप इने अपनी नोटबुक में भी लिख सकते हैं और जैसे कि हमने आपको बताया था कि कहानी का कहानी से यहां पर पहला प्रस्ण है और हम इसका आपको यहां पर उत्तर बताने वाले हैं आईए एक बार फिर से पढ़ लेते हैं प्रस्ण को कहानी में बाग को खतनाक जानवर बताया गया है निचे दी गई सूची में सबसे खतनाक चीज तुमारी समझ में क्या है और क्यूं जैसे कि आप देख रहे हैं पर चाकू बिजली तूटा हुआ कांच या आग इनमें सबसे खतनाक कौन सा है आप उत्तर लिखेंगे इस आप यहाँ पर से देखके पहले प्रसन का उत्तर आप अपनी नोटबुक में लिख सकते हैं इसके बाद ध्यान दे आप यह है आपका दूसरा प्रसन आप देख रहे हैं यहाँ पर दूसरा प्रसन तो दूसरा प्रसन है बच्चो मीरा बहन की बात सुनकर गाओं के लोगो लिखेंगे आप एक ग्रामीर ने मीरा वहन से कहा होगा कि आपने यह अच्छा नहीं किया बाग कभी भी आकर आदमी को खा सकता है आपके जानवरों को भी मार सकता है दूसरे ग्रामीर ने कहा होगा कि यह दिगाओं के किसी आदमी को बाग ने अपना सिकार बना लिया तो आ यहां पर क्या लिखेंगे आप कहा यहां पर आप खा ना लिखेंगे यहां पर लिखेंगे कहा ध्यान दे बच्चो इसके बाद अगला प्रसने यहां पर कहां से खतरनाक है या नहीं यहां से आप अगला प्रसने का उतर देखें यहां पर है प्रसने पहले गेंवली गाउं क आसपास के जंगलों में बाग जैसे खतरनाक जानवर भी रहते थे तुमारे हिसाब से नीचे लिखे जनतों में से कौन-कौन खतरनाक हो सकता है तो आप देखें यहाँ पर कौन-कौन खतरनाक हो सकता है देखें ना आप यहाँ पर जानवरों के नाम बैंस चीता यहाँ पर कुता बिल्ली चुहा सांप बिच्चु कच्छुआ केंचुआ तिल चटा कब उतर भालू तो इन में से बच्चो खतरना कौन-कौन होता है चीता होता है ने खतरना कुता सांप बिच्चु और भालू इस प्रकार से आप अपना उतर अपनी नोट बूक में लिखें इसके बा खतरनाक हो सकते हैं बच्चो उत्र लिखेंगे आप चीता जब जब जंगल से भाग कर सहर में आए और आदमियों को अपना सिकार बना ले तब खतरनाक हो सकते है ना। कुटा जब पागल हो जाए और काट ले तब खतरनाक होता है साप जो ये छेड़ने पर खतरनाक हो सकता है बिच्चू के डंक के दर्द से जान जा सकती है और भालू जब जंगल से भाग कर आवादी में आकर लोगों पर धावा बोल दे तब खतरनाक हो सकता है तो इस प्रका तो प्रस्ण क्या है आपके लिए चुहा पकड़ने का पिंजड़ा देख कर बताओ कि वह अपने आप कैसे बंद हो जाता है और एक बार कैद हो जाने के बाद चुहा उससे बाहर क्यों नहीं आपाता तो यहां पर आप बच्चो छोटे की मातरा रखें और लिखें की की ना और आपने इस प्रस्ण का उत्तर क्या लिखना है चुहा पकड़ने के पिंजड़े में दोनों तरफ से मुडा हुआ एक तार जाली में लगा होता है बाहर का मुडा तार दर्वाजे के कौने को रोगता है और अंदर की तरफ उसमें रोटी लगी होती है जैसे ही चुहा अ प्रत्र नहीं खुलता जिस कारण चुआ बाहर नहीं आ सकता तो इस प्रकार से आप इस प्रसने का उत्तर लिख सकते हैं इसके बाद अगला प्रसने बच्चो गाउवालों ने बाग को पिंजडे में बंद करने की योजना बनाई थी किसी आजात पसु या पक्सी को में बंद करके रखना गलत है या उसके प्रती अन्याय है स्वतंतरा सबको प्यारी होती है उसका प्राकरतिक सोबाओ आदते खाना पीना चलना फिरना उड़ना आदी प्रवावित हो जाते हैं इस प्रकार से आप उत्तर लिखेंगे अगला प्रसने है बच्चो क्यों कैसे आप देख रहें नहीं आपर क्यों कैसे तो प्रसने आपके लिए अपने मन में सोच कर लिखो ऐसा कैसे किया होगा जैसे कि बाग की खबर पूरे गाओं में फैल गई तो कैसे फैली होगी उतर लिखेंगे आप गाओं छोटे होते हैं उनकी आबादी बहुत कम होती है एक ब्यक्ति से दूसरे ब्यक्ति तक खबर पहुंचने में देर नहीं लगती इस परकार पूरे गाउं में खबर फैल गई और अगला प्रस्ण है लोग मीरा बहन के पास पहुंचे क्यों पहुंचे तो उत्तर होगा सब लोग मीरा बहन को अपनी समस्या से अवगत कराना चाते थे उन्हें विश्वास था कि वे इसका कोई ने कोई उपाय जरूर निकालेंगी अगला है प्रसना आपके लिए पिंजरा बिना बाग के बंद हो गया कैसे हुआ उत्तर लिखेंगे आप मेरा बहन ने सोच कर कि बाप को दोका दे कर क्यों फसाये जाए यहाँ पर गलत हो रह बाग क्या लिखेंगे बाग तो मेरा बहन ने सोच कर कि बाग को दोका दे कर क्यों फसाया जाए इसलिए उन्हें पिंजरे का दर्वाजा बंद कर दिया यहाँ पर लिखेंगे का पिंजरे का दर्वाजा बंद कर दिया इसलिए उन्हें पिंजरे का दर्वाजा बंद कर द यह है आपके लिए अगला प्रस्ण बकरी कहे कहानी तो यहाँ पर प्रस्ण आप देख रहे हैं नै सोचो अगर यह बकरी सुनाती तो क्या-क्या बताती उसकी कहानी मज़ेदार होती ना तो उतर में लिखेंगे अगर बकरी यह कहानी बताती तो निश्चा ही कहानी मज़ेदार होती आप उत्तर इस प्रकार से अपनी नोट बुक में लिखें अगला प्रस्ण है बच्चो बकरी अपनी कहानी में क्या-क्या बताती यहाँ पर देख रहे ना आप दूसरा प्रस्ण तो आप लिखेंगे उत्तर लिखेंगे बकरी अपनी कहानी में कहती कि वह गाए के पास ही कोने में खूटे से बंदी थी मैंने बाग को आते देखा यहाँ देख मैं तो डर के मारे थर-थर कापने लगी मेरी आवाज बंद हो गई मैंने देखा बाग गाए की पीट पर उचला और उसकी गरदन खाने लगा मैं बेहोस हो गई जब होस आया तो बाग वहाँ से जा चुका था सुबह मरी गाए को देखने के लिए लोगों की भीड लग गई लोग चिंती दिखाई दे रहे थे एक गाउवाला कह रहा था कि आज तो उसने गाए मारी कल को आज मी मारेगा चलो मीरा भेहन के पास चलते हैं सब मीरा भेहन के आस्रम में पहुँचे बाग को कैद करने के लिए कि पिंजरा बनाया गया करने के लिए यहाँ पर कुछ ना लिखें आप यहाँ पर इसको काटें बाग को कैद करने के लिए पिंजरा बनवाया गया पिंजरा ऐसा था कि बाग के अंदर गुषते ही जटके से बंद हो जाता गाँवालों ने पिंजरे में मुझे बांद कर वहां रख दिया जहां बाग अक्सर जाया करता था मैं मिमी आने लगी मुझे बहुत डर लग रहा था समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करूँ इतने में मेरा बहन वहां आई और उनने पिंजरे का दरवजा बंद कर दिया मेरी जान में जान आई मैं मनी मन उन्हें धन्यवाद दिया और मेरी जान बच गई तो बच्चो इस प्रकार से बकरी यदि कहानी सुनाईगी तो इस प्रकार से सुनाईगी आप इसे अपनी नोट बुक में लिख लें इसके बाद अगला प्रसन आपके लिए चलो पकड़ें आप तेख रहे निया आपर चलो पकड़ें तो यहां पर आपके लिए प्रस्न होंगे बच्चो आप ध्यान दें पहला प्रस्न है गावालों ने बाग को पकड़ने के लिए एक योजना बनाई थी कक्कू के घर के घर में रोज बिल्ली आकर दूद पी जाती है कक्कू की मदद करने के लिए कोई योजना बनाओ तो ऐसा बनाए जाएगा कि बिल्ली के अंदर गुशते ही दर्वाजा जटके से बंद हो जाए और बिल्ली पिंजरे से ना निकल पाए तो इस प्रकार से आप इस प्रस्न का उत्तर लिख सकते हैं अपनी नोटबुक में लिखें और इसके बाद है बच्चो अगले प्रस्न आ यह चित्र है आप देख रहे हैं यहाँ पर कई प्रकार के चित्र हैं और यह सब कहीं न कहीं किसी न किसी के बारे में बताते हैं आईए देखें आप उत्तर में उत्तर उपर दिये गए चित्र राष्ट पिता माध्मा गांधी से जुड़े हुए हैं जुड़े हुए हैं बच्चो यह माहत्मा गांदी का चर्खा तो यहाँ पर आप देख रहे हैं माहत्मा गांदी जी की आइनक यहाँ पर उनके चपल यहाँ खड़ाओ यहाँ पर माहत्मा गांदी जी की घड़ी और यहाँ पर कुछ मूर्तिसी है जिनकी वो पूजा करते हैं और यहाँ पर उनक इसके बाद अगला प्रस्न है बच्चों यहां पर कौन क्या है तो यहां पर प्रस्न है आपके लिए बाग, गाय, बकरी, हाती और हिरन जानवर हैं नीचे लिखी हुई चीजें क्या हैं खाली जेगे में लिखो तो आप ध्यान दे यहां पर अगरतला, अलमोडा, रायपूर कोची, बडोद्र यह सब क्या हैं बच्चों? उत्तर है आपके लिए आपर नगर यह सब क्या है नगर है जलेबी, लड़ू, सुरपा, कलाकन्द, पेड़ा यह सब क्या हैं? यह सब मिठाईयां हैं नरमदा, काभेरी, सतलूज, ब्रहम, पुत्र, यमुना यह सब क्या हैं बच्चो नदियों के नाम हैं और इसी प्रकार से बरगयद नारियल पीपल चीड नीम ये सब क्या हैं पेड़ हैं गेहूं बाजरा चावल रागी मक्का ये सब क्या हैं फसल हैं कुर्ता साड़ी फिरन लहंगा कमीज ये सब क्या हैं वस्त्र हैं तो इस प्रकार से बच्चो इस प्रस्न के उत्तर आपने देखे यहाँ पर यह हैं इस प्रस्न के उत्तर यह आपका प्रस्न यह है आपका प्रस्न आप देख रहें नहीं यहाँ पर यह प्रस्न और यह प्रस्न से संबन दीत यह हैं इसके उत्तर तो आप यहाँ से उत्तर लिख सकते हैं साथ साथ उत्तर लिखे हुए ने पीछे यहां से आप देखें इसके बाद है अगला प्रस्ने आपके लिए कोयल कुकू बकरी में में यहां पर देख रहे ना आप कोयल कुकू बकरी में में तो प्रस्ने है जानवरों की बोलियां तो आपने या तुमने सुनी होंगी कोयल की बोली को जैसे क्या बोलते हैं लोग मक्ही भिन भिना रही है जो मक्ही की आवाज होती है उसे क्या कहते हैं भिन भिना ना और कोयल जो आवाज करती है उसे क्या बोलते हैं कूक ना तो इसी तरह सभी जानवर आवाज करते हैं उनको क्या क्या बोलते हैं नीचे दिये गए खाने में एक तरह जानवरों के नाम है, दूसरी तरह बोलियों के, ढूंड निकालो, कौनसी बोली किसकी है, तो यहां पर देखे न आप, यह हैं जानवर और यह बोलियां, जैसे बैंस, तो यहां पर आपने ऐसे करके लाइनों पे मिलाना है, जो सही होगा, उसके साथ, उसे आपने मैच करना ह तो बैंस क्या करती है गोडा क्या करता है हाती क्या बकरी क्या सेर क्या इन सब को क्या क्या बोलते हैं तो इन सब के यहां पर जो एब बोलिया लिखी हुई है आपने एक के साथ दूसरे को मिलाना है जो सही सिस के साथ मिल जाए उसे ही आप सही लिखेंगे चलिए उतर देख रहे हैं उत्तर होगा आपका बचो इस प्रकार से बैंस क्या करती है बैंस रंभाना और घोड़ा हिन हिनाना हाती चिंगारना बकरी मिमियाना और सेर सेर का क्या होगा दहारना और गदा यहाँ पर गाये का देखें पहले गाये रंभाना खुत्ते का ब़ौकना और आग Deshalb अर भी हैं बचो यहाँ पर गधा है गदे का होगा यहाँ पर देखें रेंगना तो इस प्रकार से आप उत्तर लिखेंगे आपके समझ में आ गया ना कु गाय का रंभाना और सेर का दहारना यहां देखें आप इस प्रकार से मिलाएंगे आप सेर का दहारना आप ध्यान से देखें किस प्रकार से यह जो एने यहां पर सेर वाला यहां थोड़ा नीचे हो गया बकरी का मिमियाना हाती का चिंगारना गोड़े का हिन हिनाना इस प्रक तर आप देखें यहाँ पर एक प्रस्नी यहाँ पर आपके लिए यह भी प्रस्नी है बच्चो ध्यान दें ठीक करो यहाँ पर आप देख रहे ने ठीक करो तो प्रस्नी आपके लिए हवाई जाहाज आसमान उड़ रहा है तुम्हें यह वाक्या कुछ अरपटा लग रहा है इस वाक्य को फिर से पड़ो, हवाई जहाज आसमान उड़ रहा है, कुछ लग रहा है ने बच्चो, कुछ वाक्य सही सा नहीं है ये, कुछ उड़ पटांग सा लग रहा है, तो यहाँ पर क्या आना चाहिए था, यहाँ पर आप ध्यान दें, यहाँ पर आना चाहिए था, मे यहां पर न हवाई जहाज यहां पर यहां पर नहीं यहां पर आना चेता यहां पर हवाई जहाज आसमान में अब सही लग रहा है न बच्चो हवाई जहाज आसमान में उड़ रहा है अब सही लग रहा है न तो इसी प्रकार से तुम्हे पहले यह अटपटार सा लग रहा था अब क्या होगा इसका सही क्या होगा हवाई जाज आस्मान में उड़ रहा है तो अब इसी प्रकार से कुछ वाकिया आपके लिए दिये होएं आप इन वाकियों को ठीक से लिखेंगे इनके बीज में कुछ कुछ आपको लिखना पड़ेगा दूप बैठकर ढोकला खाया तो यहाँ पर क्या होगा दूप में बैठकर ढोकला खाया यहाँ पर आएगा दूप में बैठकर पुतल काम करने मना कर दिया तो यहाँ पर काम करने से यहाँ पर लिखेंगे से लता ने सब मुंगफली खिलाई तो यहाँ पर लता ने सब को मुंगफली खिलाई तब सही हो गया न पहाडी गाओं में बाग का डर बना रहता है इस प्रकार से चलिए उतर देख लेते हैं उतर होगा धूब में बैट कर ढोगला खाया पुतल ने काम करने से मना कर दिया लता ने सब को मुंगफली खिलाई पहाडी गाओं में बाग का डर बना रहा तो इस प्रकार से इसका उतर लिख सकते हैं तो बच्चो अब वे सभी सब्द फिर से लिखो जिने तुमने जोड़ा था तो यहाँ पर देखें आप क्या क्या जोड़ा था आपने यह सारे सब्द यहाँ पर है सबसे पहले में तो यह आ गया में आपका ने से देखो ने से फिर ने फिर को और फिर में फिर ने को और में और फिर का यहाँ पर का तो यह आ गया वह सब्द तो यही सारे सब्द लिखे थे ना आपने तो होगया आपका अंसर तो आप इसे अपनी नोट बूक में लिखेंगे तो बच्चो यहाँ तक इतने ही थे आपके इस पार्ट में प्रस्णों के उत्तर और प्रस्ण उमीद है कि आपको ये पार्ट और इस पार्ट से संबंदित प्रस्णों के उत्तर अच्छे से समझाये होंगे आप इसे अपनी नोटबुक में लिखें और इन्हें याद भी करेंगे तो बच्चो आप ध्यान दें इसी प्रकार से ककसातीन हिंदी के सभी पार्टों को पढ़ने के लिए आप चैनल के नीचे जो सब्सक्राइब का बटन है उसे दबा दें चैनल को सब्सक्राइब कर दें और जो साथ में घंटी वाला बटन है वेल आइकन उसे भी दबा दें ताकि आपको जब भी हम नए पार्ट की वीडियो डालेंगे आपको उसकी नोट्पिकेशन मिलती रहेगी और वीडियो के नीचे जो लाइक का बटन है आप लाइक भी कर दें यदि आपको वीडियो और इस पार्ट से समबंदित प्रस्णों के उत्तर अच्छे से समझ आये होंगे आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक भी आउसे कर देना आज के लिए इतना काफी है बच्चों आपका दिन सुभू